जैहिन सुडेंस, क्लास नाइन, चलते चलते हम अंतिम प्रश्णावली पर आ चुके हैं, जहां पर हम पढ़ने जा रहे हैं, सेंट्रल टिंडेंसी यानि केंद्री प्रवृत्ती, में, मीडियन, मोड, माध्य, मधेका, बहुलक, मधेका को माध्यक भी कहते हैं, माध्यक अलग चीज हैं, इन तीनों के बारे में, बचों मैं आपको अभी सिखाने वाली हूँ, और हमने जो सीरीज पढ़ी हैं, वो तीन पढ़ी हैं, पहली पढ़ी है, इंडिवीज्वल, व्यक्ति, कॉमा लगा, लगा के लिखते जा रहे थे, दूसरी हमने पढ़ी है, इधर होता था, एक्स, इधर होती थी, फ्रिक्वेंसी, इधर होता था, एक्स, इधर फ्रिक्वेंसी हैं, और तीसरी हमने सतत वाली पढ़ी हैं, इंटरवेल होते थे 10 to 20, 20 to 30 और यहां फ्रिक्वेंसी यह तीन पड़ी है ना तो में हमको केवल सिलेबस में फर्स्ट और सेकेंड के लिए है क्या माध्य केवल इन दो के लिए है मधिका तो केवल फर्स्ट के लिए है और बहुलक शायद इन दोनों के लिए देखेंगे जैस से question आते है ना यानि इस वाली third वाली को उन्होंने touch भी नहीं किया है और third के जो questions है वो थोड़े standard के वो आप 10 में पढ़ लेना तो अभी क्या हो रहा है अभी आपका base तयार हो रहा है ना हम क्या पढ़ने वाले है माध्य पढ़ने वाले यानि मीन निकालना सीखेंगे कौ पस्ट वाली जो हम कॉमा लगा-लगा कर लिख लेते हैं रॉडिटा वाली और second जो हम discontinuous एक तरफ x होता एक तरफ f थर्ड वाले को हम नहीं touch करेंगे ठीक है चले तो सबसे पहले मीन क्या होता है माध्य होता क्या है माध्य होता average जैसे हम बोलते है ना औसत बोलते है ना मात्र एक फॉर्मूला है बच्चों वो है sum of all observations upon number of observations बस यह एक मात्र फॉर्मूला है ठीक यानि कि आकडों का योग बटे आकडों की संख्या आकडों की संख्या ठीक है आप मान लेजिए आपके घर में पांच पैकिट आए किसी चीज के आए समझ लीजिए आप बिस्किट के आए ठीक है उसमें सभी पर लिखा हुआ है 100 ग्राम लेकिन आप वेइंग मशीन से तोलने बैठे तो किसी में निकल रहे हैं 99 ग्राम किसी में निकल रहे हैं 98 ग्राम किसी में 101 भी आ रहे हैं किसी में 100.5 आके अटक गया और एक और आ गया उसमें 99.5 अग्जेक्ट 100 ग्राम किसी में नहीं निकला ठीक अब आप से कह रहे हैं कि एवरेज बताओ, एवरेज, तो एवरेज के लिए क्या किया, आपने इन पाचों जो आपके पास पैकेट आए ना, उनके वेट का सम किया, और डिवाइड भी कर दिया 5 से, ये नियम है, ये सूतर है, ठीक है, जिसका आपको एवरेज लेना है, उन सब का कर दो टोटल, और अ समझे आप, अब ये आकडे तो 5 थे, बहुत सारे होते हैं न, तो हम क्या लिखेंगे, X1, पहले वाले अब्जर्वेशन का नाम रख दिया, X1, ठीक है, दूसरे का रख दिया, X2, तीसरे का रख दिया, X3, ऐसे चलता जाएगा, अब ये भी नहीं मालुम की कितने है, तो अंदास से या एक मानलो की N है, N कुछ भी हो सकता, 10, 20, 25, 50, 1000, लाग करोड कुछ भी, N लिख दिया, ठीक, अब पॉन में भी क्या आजाएगा बच्चों, N, ठीक है, जितने आप उपर लोगें, उस संख्या नीचे आजाएगी, अब ये क्या है, मान है, किसका, X का माध्य मान है, मीन है, इसको लिखते है, X बार, ठीक है, अगर आकड़े Y में लिखोगे, तो Y बार, जो भी लोगे, वो बार आजाएगा, ये बार का चिन्न दर्शाता है, ये इन सबका ओसत मान है, average value है, गॉट इट, तो ये हुआ, अब इसको भी लिखने का एक simple तरीका है, वो ह बच्चों, sigma, ये नई चीज़ आप सीख रहे हो, sigma यानि की M को टेड़ा कर दो, या W को टेड़ा कर दो, ये sigma, sigma का मतलब होता है, submission, total करना, जोडना, तो इतना सब लंबा लिखने की जरूरत नहीं है, लिख दो यहाँ पे X I, ठीक, I is equal to 1 to N, I यानि आइटम नंबर कहलो, तो I is equal to 1, यानि की पहला वाला, I is equal to 2 means दूसरा वाला, I is equal to 3 means तीसरा वाला, ठीक है, और submission, ये जो चिन्द लगा, इसका मतलब इन सब का total, तो ये जो ऐसा described way में लिखा है ना, इसको short में ऐसे लिखते हैं, ठीक है, और upon N, बस, तो ये भी एक formula है, थोड़ा shortcut हो गया ये, बात आ गई समझ में, तो ऐसे लिखो, तो भी mean का ही formula है, ऐसे लिख दो, तो भी mean का ही formula है, बबा, ठीक है, अब आते हैं, ये तो वो हो गई, कौन सी individual series थी ना, जो कौमा लगा लगा कर हमने लिख दी थी, और अब हम आते हैं, ऐसे कि यहाँ पर दिया है X, I, समझो है ना, और यहाँ दिया है F, जैसे कि मान लिजिए कि आप ऐसे समझ लो कि 5 नमबर 2 बच्चों के आए, 6 नमबर 1 बच्चे के आए, 7 नमबर 2 बच्चों के आए, 8 नमबर 3 बच्चों के आए, 9 नमबर 4 बच्चों के आए, और 10 नमबर सिर्फ 1 बच्चे के आए, ठीक है, अब अग बच्चों के पाँच आए 5,5 छे नमबर एक बच्चे के आए 6 साथ नमबर दो बच्चों के आए 7,7 आठ नमबर तीन बच्चों के आए 8 ऐसे लिख लूँ तो ऐसे फॉर्मुला लग जाएगा यहां मैंने थोड़ा इसको शौट कर दिया अब आपको एड करना है तो 5 प्लस 5,10 होता है ना यहां 5 इंटू 2 करके भी तो 10 ही आएगा है ना 6 को 1 से किया तो 6,7 प्लस 7,14 तो यहां लिख दो 7,2014 8 प्लस 8 प्लस 8,24 होता है तो 8,3024 तो यह शौट कट हो गया ना एड करने का एड तो हम यहां भी ऐसे फैला कर लिखते तो भी हमको बीच में प्लस का साइन लगाना था और अपॉन लगाना था यहां पर मल्टिप्लाई करके थोड़ा इजी हो गया 9,4036 आप 9,9,9,9 लिख चार और एक, 5 और 3,8,4,12,1,3, समझो, तेरा बच्चे टेस्ट देने के लिए आए, पाँच से कम किसी भी बच्चे के नहीं आए और 10 से जादा का टेस्ट ही नहीं था तो पाँच से दस के भी तेरा बच्चों ने टेस्ट दिया ठीक, यह समझ लो तो यह टोटल क्या है, और यहां से देखा तो यह क्या है सारी frequency का total है 13 क्या है सब frequency का हमने जोड़ दिया तो 13 आया याने कि n बोलो चाहे तो frequency का total बोल तो एक ही तो बात हुई बच्चों अगर मैं 13 बच्चों के कॉमा लगा लगा कर लिखती या मैंने ऐसे लिख लिख लिया बात तो एक ही है है ना तो n बोल दीजिए या फिर sigma fi बोल दीजिए एक ही बात है ठीक अब यह जो कॉलम आया इस कॉलम में मैंने क्या किया fi into x i fi को x i से multiply करकर के लिख दिया तो यहाँ पर क्या आएगा देखो छे चार दस चार चार चौदा छे बीस जीरो टू दो तीन चार पांच छे तीन और यह रिवा क्या बात है 100 अंदा से लिया था बट 100 आ गया अब formula क्या बन गया देखो formula वही है x bar sum of all observations हमने sum ही किया लेकिन तरीका change हो गया तो यह 100 लेना है मुझे यह क्या है column का नाम क्या है fi x i fi x i यह इसका total है तो अब लिखने का तरीका change हो गया क्या हो गया sigma fi x i जो यहाँ पर केवल sigma x i था अब बदल के बन गया sigma fi x i बच्चों बात वही है कॉमा लगा के लिखने से अच्छा multiply करके लिख दिया upon में यह n है यह हो जाएगा sigma fi यानि हम अपनी definition से नहीं हिले परिभाशा हमने वही रखी लिखने का तरीका बदल गया तो यह वाला formula यूज होगा जब ऐसी discrete series या discontinuous series हमको दी जाएगी एक में x होगा एक में f होगा ठीक है और simple दी जाएगी तो यह वाला लगेगा बस इतनी सी बात ठीक है तो mean आपको होना नहीं चाहिए मेरा तो nature है एक चीज को दो दो तीन दीन बार तो at least बोलती ही हूं कि बचों के अच्छे से समझ में आ जाए अब मैं दूसरी चीज पताने जा रहे हूं आपको वो है बच्चो मीडियन मैंने सुचा एक-एक करके बताओं लेकिन जब मैंने question देके तो एक ही question में तीनों चीज़ें पूछ ले हैं तो बबाबा एक साथ ही बताना पड़ेगा ना अब हम पढ़ने जा रहे हैं median इसको हिंदी में कभी माध्यक कह देते हैं कभी मध्यका कह देते हैं दोनों एक ही बात है अब मैं इसके बारे में आपको बता रहे हूं मध्यका बच्चों केवल इसी सीरीज की मुझे सिखानी है ये सीरीज और ये सीरीज की आपको syllabus में नहीं दी है केवल इसी की कैसे करना है आपको डेटा दे रखा है सबसे पहले उसको ascending या descending order में अरेंज करो यानी आर अवरोही क्रम में उसको adjust करो पहले लिखो अवरोही आरोही या अवरोही इंगलिश में कहते हैं ascending या descending ऐसे ठीक है पहले उसको arrange करना होता है जैसे कि मान लीजे कि कुछ लड़कियां खड़ी हुई है लाइन से है ना और मुझे उनकी height नहीं मालू मैं उनसे पूछ रही ह एक ने बोला 131 cm दूसरे ने बोल दिया 120 तीसरे ने बोल दिया 125 फिर आ गई 132 वाली फिर मैं ले लिया 135 एक और लेते हैं 127 128 ऐसे कुछ भी ले लिया ठीक है अब मुझे बतानी है इसकी मदी का मतलब median और यह जो हम पढ़ रहे हैं ना यह central tendency है केंद्रिय प्रवरति इसका म हम middle most value निकालना चाहते हैं यहां हमने क्या निकाला माद यह भी तो average था एक अंदाजा बता दो भईया तुमारे क्लास में क्या स्थिति है बच्चों की ऐसे ही median भी यही काम करती है मोड भी यही काम करता है लेकिन सबका तरीका अलग है सबके outputs भी थोड़े थोड़े अलग इस है तो मैं इसको ascending order में लिख रही है तो सबसे छोटा कौन 120 लिखा उसके बाद 125 लिखा फिर लिखा 127 फिर आया 128 फिर आया 131 132 135 चेक करें 1234567 1234567 बराबर यह भी देखना नहीं है कोई छूट ना जाए न ऐसे इतना आया समझ में इसके बाद बच्चों क्या करते हैं मैं आपको अगले पेज़ पर लगाते हूं इसके बाद हम देखते हैं कि कितने observations हैं अभी आपने देखा कितने थे 7 और ऐसा भी हो सकता था कि 8 यानि कि यह odd भी हो सकते हैं और यह even भी ह हो सकते हैं ठीक है अब एक सेक्रिट लगेगा मैं डेटा यहां पर कॉपी कर रहे हूं लीजे मैं इसको कॉपी कर दिया ठीक अब क्या हुआ बच्चों पहले मैं odd का केस बता रहे हूं फिर मैं even का केस बताऊंगी ओके तो पहले odd odd जब भी होते हैं तो आप करोगे यहां प प्लस वन अपोंड लू कब जब अ आउड थैं तब की बात कर रहे हैं भच्चों अब Carton में बीडिय एन टर्म कहलो अइन प्लस वन अपॉन जके लो ठीक है में प्लस वन अपोंड टू उत मीडिय अन पद, माध्य पद, माध्यक पद, माध्यक पद, बराबर, n प्लस 1 अपॉन टू, वा, होगा, ठीक, अब 7 है, 7 प्लस 1 अपॉन टू करने से कितना आया, 8 अपॉन टू, 8 अपॉन टू करने से क्या आया, 4, चोथा, हाँ, तो 1, 2, 3, 4, आपकी मीडियन हो गई, 1, 28, ये, तो ये टर्म नंबर है, टर्म नंबर, यानि मीडियन नंबर बोल दिया था, तो मीडियन टर्म नंबर या मीडियन टर्म, माध्यक पद था, चोथा, और चोथे नंबर पे कौन बैठा है, 128, ठीक, तो आपकी मीडियन हो गई, यानि माध्यक हो गया, 128, समझे, ऐसे करना ह 128 will be your median तो कुछ खास नहीं है simple है एकदम अब मैं करती हूँ even number अभी यह है मालो और एक लड़की अचानक आके खड़ी हो गई और उसका जो height है ना उसकी भी 127 ही है ठीक अब मैं क्या करूँ अब मैं ऐसे लगाती हूँ 120 125 127 128 127 दुबारा दूसरी लड़की भी 127 की ही निकली 128 131 132 135 अभी n कितना है 8 8 यानी even even का case सुन लो even में क्या होता है एक तो n upon 2th term लिया जाता है ठीक है और एक n upon 2 plus 1 देखो बच्चो यह अलग है यह n plus 1 upon 2 है और यहाँ क्या है n upon 2 plus 1 दोनों में फर्क है और बहुत फर्क है ठीक है इन दोनों term का average यह होती है median किसमे जब even हो यानी कहने का आर्थ यह है कि जब पद संख्या sum होती है sum संख्या यह विश्व यह sum sum होती है तो 2 माधी का पद होती है 2 उन दोनों का average ले इसमें तो एक ही था 4 था देखो न यहाँ गया यह गया यह गया यह गया यह गया यह गया यह गया बीच के दू रहे गये यहां तो जगड़ा हो गया, क्या करें, है न, तो कैसे निकालते हैं, तरीका दे कोई छोटे थे न, तो अपने काट अटके कर लिए, अगर 120 होते तो कैसे करतें, तो फिर इसलिए ऐसे एक रूल बना दिया, कि पहले तो n का आधा कर दो, वो वाला टर्म लेलो, फिर उस आधे में एक जोड के उसके आगे वाला टर्म लेलो, उन दोनों टर्म का लेलो, एवरेज चलिए, अब यह 8 है न, 8 अपन 2 टर्म होगा, ठीक, प्लस 8 अपन 2 प्लस 1 टर्म होगा, अपन 2, ठीक, याने कि चौथा पद, फोर्थ टर्म, प्लस 4 प्लस 1, 5, फिफ्थ टर्म, अपन 2, तो अब मेडियान हमारे पास बस आने ही वाली है, चौथा टर्म कौन सा है बच्चो, 127, यहां लिख देंगे हम, 127, प्लस, यह क्या है, 128, पाच्वा टर्म कौन सा है, 128, अपन 2, तो 127.5 आ जाएगा, लेकिन करदार पड़ेगा अपने को, तो यह हो गया, 255 अपन 2, 127.5, ठीक, आया समझ में, नहीं आया, तो वीडियो को एक बार और देखलो बबा, सिंपल है, एक बार शॉर्ट रिवीजिन, ओड होता है, ओड होता है, तो बस प्लस 1 अपन 2 करो, जो टर्म नंबर है, उस पर कौन बेठा है, वह हमारा अंसर है, अगर इविन होता है, तो पहले उसका आधा करो, और आधे के आगे वाला लेखो, दोनों टर्म को जोड़ दो, और उसका एवरेज ले दो, बस ये है, मीडियन हो गया है, आखरी चीज है, मोड, मोड का मतलब हिंदी में कहते है, बहुलक, जो सबसे ज़्यादा बार आया हो, बस, अब जैसे ये डेटा है, इसमें दो बार आ गया 127, तो इसका बहुलक हो गया 127, ये है, बताओ कितने सिंपल सी चीज है, अब ये मैं पिछला एक्जामपल लूँ अगर, तो यहाँ पर मैंने एक टेबिल थी, ये X है, और ये इसकी फ्रिक्वेंसी है, तो बहुलक कौन हुआ, सबसे ज़्यादा फ्र कि mean, median, mode, जो भी हो, X का होता है, F का कुछ नहीं होता, F तो बस help करता है, X में से ही answer आना चाहिए, तो अब यहाँ पर frequency किसकी सबसे ज़्यादा है, 9 की, तो हमारा mode यानि बहुलक होगा 9, इतनी सी बात है, got it or not, एकदम सिंपल है न, चले, अब हम question करते हैं, केवल first question इस व questions के लिए हम एक नया वीडियो बनाएंगे, एक team ने football के 10 matchों में निम्नलिखिद goal किये, the following number of goals were scored by a team in a series of 10 matches, हाँ, पहली match में 2 गोल किये, फिर 3 किये, फिर 4, फिर 5, एक बार एक भी goal नहीं कर पाई team, ऐसे, इन goalों के माध्य, माध्यक और बहुलंग, ग्याद कीजे, clear, data, 2, 3, 4, 5, 0, 1, 3, 3, 4, 3, सबसे पहले निकाला जाए, mean, M, E, A, N, mean, ठीक क्या होता है, mean बच्चों, इन सब का observation, ओ सॉरी, इन सब का sum, तो 2, प्लस 3, प्लस 4, प्लस 5, प्लस 0, प्लस 1, प्लस 3, प्लस 3, प्लस 4, प्लस 3, अपन 10, क्योंकि ये 10 मैच की बात कर रहे है, तीन और तो 5, 5 और 4, 9 और 5, 14, 15 और 3, 18 और 3, 21, 4, 25 और 3, 28, 28 बटे 10 से अमारा answer आगया, 2.8, ठीक है, अब दूसरी चीज़ लेते हैं, मधिका, मैं यही ले रही हूं, क्योंकि फिर मुझे data क पपी करना पड़ेगा, मधिका में कितने हैं बचों, एन कैसा है, 10 है, 10 कैसा होता है, इवेन, यानि कि समसंख्या होती है, तो पहले हम मीडियन टर्म्स निकाल लेते हैं, ऐसे करते हैं, इस बार अलग-अलग निकालते हैं, ठीक है, मीडियन टर्म्स, एक तो होगा, एन सबसे पहली बात, एक गड़बड तो हो गई, वो गड़बड क्या हो गई, सबसे पहले, arranging them in ascending order, ठीक है, दिये गए पदों को, या observations को, आखणों को, आरो ही क्रम में लगाने पर, रखने पर, यानि कि बढ़ते क्रम में रखने पर, रखने पर, तो सबसे पहले आएगा zero, मैं आपके सामने ये रखती हूँ, ठीक है, देखो, सबसे पहले आएगा zero, फिर आएगा one, फिर आएगा two, फिर एक, दो, तीन, चार, चार बार थ्री आएगा, one, two, three, four, चार बार आएगा, इसके बाद four, एक, दो, दो बार four आएग और five बस एक बारी, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, perfect, मैं टाउन जरूर कर लेने चाहिए, ठीक है, अब हम निकालेंगे, median, median क्या होती है, बिटा, median होती है, fifth term, plus sixth term, upon two, यही system सिखाया था, यहाँ पर मैंने direct formula लिग दिया था, यहाँ पर मैंने पहले term number अलग से निकाल कर, अब मैं formula लगा रही हूँ, एक ही बात है, तो fifth term, one, two, three, four, five, fifth term क्या है, three, और sixth भी three, तो यह हो जाएगा, three, plus three, upon two, तो हो जाएगा, six upon two, यानि कि three, mean कितना आया था, two point eight, और median कितनी आ गई, three, अब किसकी बारी है, अब बार है, mode की, यानि कि बहुलक, बहुलक क्या होता है, जिसकी frequency maximum हो, जो सबसे जाधा बार आया हो, तो सबसे जाधा बार कौन आया, three, चार बार आया, तो इसका बहुलक हो गया, three, यानि कि median और mode तो सेम आ गए, और mean बस थोड़ा सा कम आया, इसका reason लिख दे न, हिंदी वाले, ह सबसे जाधा, three occurred, maximum number of times, that's why, और three सबसे जाधा बार आया है, तीन की आवरिती सबसे जाधा है, अता है, इसका बहुलक तीन होगा, ठीक है, तो बच्चों मिलते हैं अगले के questions के साथ, अपने next video में, till then, जय हिंद,